हेलो दोस्तों, हम सभी वीडियो कंटेंट यूज़ करते हैं, चाहे वो अपने मोबाइल पर देखें या टीवी पर देखें। कितना अच्छा हो जो हमारे सनग्लासेस हो वो हमारे लिए एक मॉनिटर की तरह काम करें। तो ऐसा अब आने वाले समय में होने वाला है और आज के वीडियो में हम उसी तरीके की टेक्नोलॉजी और उसी तरीके के प्रोडक्ट के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, मैं बात करने वाला हूँ Lenovo के T1 glasses के बारे में। जी हाँ, Lenovo ने T1 glasses announce किए हैं। ये ग्लासेस जो सन ग्लासेस हैं, बेसिकली जिस तरीके से आप सन ग्लासेस पहनते हैं बिल्कुल वैसा ही दिखने में शेप है। ये आपके डिवाइस से कनेक्ट हो जाएंगे यूएसबी केबल के थ्रू, टाइप सी की कनेक्टिविटी यहाँ पर आपको मिलती है और जो ये सन ग्लासेस हैं ये आपके लिए एक मॉनिटर की तरह काम करेंगे। अब ये स्टैंड अलोन अपने आप में इनमें कोई कंप्यूटिंग या कोई बैटरी नहीं है, तो इनको बार बार चार्ज करने का झंझट नहीं है। लेकिन इसका ड्रॉबैक ये है कि इनको आपको वायर से कनेक्ट करना पड़ेगा, चाहे वो आपका लैपटॉप हो, चाहे वो आपका मोबाइल हो, आईफोन हो, आईपैड हो, किसी भी डिवाइस से आप इन्हें कनेक्ट कर सकते हैं। ये अच्छी बात है, बट वायर आपको कनेक्ट करनी पड़ेगी। बार बार चार्जिंग का कोई झंझट नहीं है, एक बार ही आप इन्हें कनेक्ट करेंगे और इन पे आपको बिल्कुल एक इमर्सिव व्यू मिलेगा और एक तरीके से प्राइवेसी का भी एक यहाँ पे बेनिफिट है, यानी कि आपके सनग्लासेस जो हैं वो आपके लिए एक मॉनिटर का, एक डिस्प्ले का काम कर रहे हैं। पहला बेनिफिट ये है कि आपको प्राइवेसी मिलती है। दूसरा बेनिफिट ये है कि मान के चलिए अगर आप मोबाइल पर बहुत ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम करते हैं या ट्रैवल करते टाइम कोई वीडियो देखते हैं तो उसमें प्राइवेसी का भी एक इशू रहता है और दूसरा आपको उसको होल्ड करके रखना पड़ता है। यहाँ पर आप इन सनग्लासेस को अगर यूज़ करेंगे तो आप आराम से रिलैक्स करते हुए अपना वीडियो कंटेंट एंजॉय कर सकते हैं। इनमें ओपन ईयर आपको स्पीकर मिलते हैं, जो ये सनग्लासेस हैं, लाइट वेट फ्रेम है, प्लास्टिक फ्रेम है। आप चाहें तो अपने बड्स वगैरह या ट्रूली वायरलेस भी कनेक्ट कर सकते हैं और आपको एक तरीके से इमर्सिव इसमें एक्सपीरियंस मिलेगा, बट ओपन ईयर स्पीकर इसमें आपको यहाँ पर मिलता है। ये Lenovo ने खुद कंफर्म किया है। Lenovo ने हालांकि इनका प्राइस अभी कंफर्म नहीं किया और इंडिया availability भी इनकी अभी कंफर्म नहीं है। वो आने वाले टाइम में पता चलेगा कि किस प्राइस रेंज पर ये लॉन्च होते हैं। बट कंसीडरिंग इनमें कोई कंप्यूटिंग नहीं है और कोई बैटरी वगैरह भी नहीं है, बहुत ही लिमिटेड फंक्शनैलिटी है in terms of computing power, क्योंकि जो आपका डिवाइस है उसी के कंप्यूटिंग पावर को यूज़ करते हैं। तो उम्मीद है कि ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होंगे और अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं या रेगुलर ट्रैवल करते हैं या एक तरीके से मोबाइल डिवाइस पर बहुत ज़्यादा कंटेंट कंज्यूम करते हैं तो उस केस में ये डिवाइस आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती है। और इसमें कनेक्टिविटी के लिहाज से जैसा मैंने बताया टाइप सी आपको केबल मिलेगी और इसमें अलग अलग तरीके की फिट है, नोज पैड आपको अलग अलग तरीके के मिल जाएंगे, सो that वो आपके फेस के हिसाब से जो आपके बेस्ट व्यू हो आप वो चूज़ कर सकते हैं। और इसके अलावा इसमें एक और ख़ास बात यह है कि ये जो है ये बहुत जल्दी ही अवेलेबल होंगे बाहर की मार्केट में, चाइना में डेफिनेटली। इंडिया मार्केट की availability का भी इनका कोई कंफर्मेशन नहीं है। जैसे ही कोई कंफर्मेशन होता है मैं अपने चैनल पर इनका वीडियो ज़रूर डालूंगा। मेरा नाम है भवी और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। अगर आपके कोई सवाल है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।